गाइस हमने HTML में ऑलमोस्ट सब कुछ देख लिया। आज के इस वीडियो में हम HTML को कंक्लूड करते हुए कुछ ऐसी मिसलेनियस चीजों की बातें करेंगे जो कि आप लोगों की वेब डेवलपमेंट जर्नी में आपको बहुत हेल्प करेंगी। उसके बाद आने वाले वीडियो से हम CSS स्टार्ट करेंगे। मैं HTML को कंक्लूड करने में बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल द Intro. तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और बिना टाइम को वेस्ट किए यहाँ पर एक नया फोल्डर बनाऊंगा जिसका नाम मैं रखूंगा वीडियो 13। इसके अंदर आकर मैं शिफ्ट राइट क्लिक करके वी एस कोड खोलूंगा और एक फाइल बनाऊंगा index dot H T M L, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने index dot H T M L यहाँ पर बना दी है फाइल। अब मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ, एच टी एम एल के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को खुद से एक्सप्लोर करनी है। कुछ चीज़ें मैं यहाँ पर बताऊंगा और इस वीडियो के बाद मैं एच टी एम एल को कंक्लूड करूंगा। अगर मान लो आप एच टी एम एल में चाहते हो कि मैं ज़रा यहाँ पर वर्ड रैप ऑन करके, अ, स्क्रीन कास्ट मोड को टॉगल कर दूँ। मान लो आप चाहते हो एच टी एम एल के अंदर लिखना ये 3 is greater than 4, ठीक है। मान लो आप ये लिखना चाहते हो। अगर आप ये लिखने की कोशिश करोगे एच टी एम एल के अंदर, मैं ज़रा इसका प्रीव्यू आप लोगों को दिखाऊं तो ये 3 is greater than 4 यहाँ पर लिख कर आ गया, ठीक है। अब मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ this is the code for paragraph, ठीक है, और मैं कुछ ऐसे लिखता हूँ। अब मैंने ये लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि ये अपीयर करे, लेकिन यहाँ पर आप देखो ये अपीयर नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि इसको कैसे पता चलेगा कि मैं पैराग्राफ का कोड लिखना चाहता हूँ या फिर मैं एक्चुअल में ये P tag as a syntax use करना चाहता हूँ। तो इस चीज़ से बचने के लिए होती हैं H T M L entities. अभी H T M L entities क्या होती हैं मैं आप लोगों को बता दूं। अगर आप लोग यहाँ पर M percent L T semicolon लिखोगे, L T for less than, तो आप इसको एल टी सेमी कॉलन करके लिख सकते हो। अब अगर आप लोग यहाँ पर M percent L T semicolon लिखोगे और इसको भी रिप्लेस कर दोगे M percent L T semicolon से, और जो ग्रेटर देन वाला सिंबल है इसको आप रिप्लेस कर दोगे M percent G T semicolon से। मैं आप लोगों को करके ही दिखा देता हूँ इस चीज़ को। अगर आप इसको रिप्लेस कर दोगे M percent G T semicolon से, तो होगा क्या कि ये एक्चुअल में जैसे के जैसे लिखा हुआ है वैसे ही यहाँ पर अपीयर करेगा, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पर जूम करके दिखा दूँ आपको, ठीक है। तो क्या होता है कि H T M L entities का इस्तेमाल किया जाता है उन चीज़ों को लिखने के लिए जो कि शायद एच टी एम एल के सिंटैक्स से कोलाइड करें। कोलाइड करेगा क्या मतलब हुआ कि अब अगर हमने यहाँ पर पैराग्राफ टैग का कोड लिखा तो एच टी एम एल को कैसे पता चलेगा ये पैराग्राफ टैग का कोड है या फिर एक्चुअल में आप ये चीज़ लिखना चाहते हो एज इट इज़, ठीक है। इसके लिए एक प्री टैग भी होता है। अगर आप किसी भी चीज़ को प्री टैग में डाल देते हो और आप यहाँ पर लिखते हो फिर P this is a para, ठीक है, तो आप इसको अगर इस तरह से लिखोगे तो यहाँ पर ये एज इट इज़ आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है, ये एज इट इज़ आ जाएगा। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप न्यू लाइंस लिखते हो this is after few new lines, ठीक है, और एंड सम मोर, अगर आप इस तरह से लिखते हो तो ये देखो ये एज इट इज़ आ जाएगा, सारी स्पेसेस को इंटैक्ट रखते हुए, सारी न्यू लाइंस को इंटैक्ट रखते हुए। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि टैग शो अप करेगा, टैग्स के लिए हमें Entities का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये होता है प्री टैग एच टी एम एल के अंदर। तो हमने Entities देखी, हमने प्री टैग देखा। अगर आप लोगों को कॉपीराइट का सिंबल डालना है तो आप एम परसेंट कॉपी सेमी कॉलन लिख सकते हो, और जैसे ही आप एम परसेंट कॉपी सेमीकोलन लिखोगे तो आपको यहाँ पर कॉपीराइट का सिंबल देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो ये, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आप H T M L entities की सहायता से कर सकते हो। तो आप ये सारे एग्जाम्पल्स ट्राई आउट करना, नॉन ब्रेकिंग स्पेसेस को, उसी के साथ साथ आप स्पेशल सिंबल्स को, जैसे कि कॉपीराइट हमने देखा, M percent N B S P space के लिए यूज़ किया जाता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं अगर यहाँ पर लिखता हूँ कॉपीराइट, ठीक है, मैं यहाँ पर लिखता हूँ कॉपीराइट, और मान लो मैं चाहता हूँ फॉर सम रीज़न यहाँ पे बहुत सारी स्पेसेस देके और मैं यहाँ पर लिखता हूँ CodeWithHarry, ठीक है। तो मैं कॉपीराइट CodeWithHarry अगर लिखूंगा तो ये स्पेस को सिर्फ एक स्पेस माना जाएगा, क्योंकि एच टी एम एल के अंदर जो एक्स्ट्रा स्पेसेस होती हैं वो इग्नोर की जाती हैं। तो आप यहाँ पर देखोगे तो कॉपीराइट के बाद तुरंत बाद ही CodeWithHarry आ गया। लेकिन आइडियली हम ऐसा नहीं चाहेंगे। हम क्या चाहेंगे, हम चाहेंगे कि यार ये स्पेसेस जो मैंने डाली हैं वो आएँ। तो आप स्पेसेस मत डालो, आप डालो M percent N B S P. आप M percent N B S P जितनी बार डालोगे उतनी स्पेसेस आएंगी। आप देखो यहाँ पर ये स्पेसेस आती जा रही हैं। तो कभी भी आपको लिटरली स्पेस डालनी है अपने एच टी एम एल कोड में, M percent N B S P is something you should go after, ठीक है। तो यहाँ पर ये ब्रेकिंग स्पेसेस किस तरह से डालनी है और उसी के साथ साथ जो एच टी एम एल में रिजर्व कैरेक्टर्स हैं जैसे कि लेस देन, ग्रेटर देन, ये सब आप H T M L entities से कर सकते हो। इसके बाद कोटेशन टैग क्या होता है, कोटेशन टैग कुछ इस तरह से आप लोगों को कोटेशन लिखने में मदद करता है। तो मैं आप लोगों को कोटेशन टैग का एग्जांपल भी यहाँ पर बता देता हूँ। तो कोटेशन टैग कुछ इस तरह से काम करता है और आप जैसे लिखोगे यहाँ पर ये कोटेशन टेक्स्ट here, तो क्या होगा कि सर्च इंजन को पता चल जाएगा कि आप एक्चुअली में कोटेशन लिख रहे हो, ठीक है। और इसको आप सी एस एस वगैरह से स्टाइल भी कर सकते हो। फिर यहाँ पर आप किसी भी चीज़ को साइट करना चाहते हो तो उसका यू आर एल आप डाल सकते हो। सिमिलरली आप क्यू टैग का भी इस्तेमाल कर सकते हो, साइट इज इक्वल टू यहाँ पर यू आर एल डाल दो आप, ठीक है। तो साइट करना है, जैसे मान लो आपको किसी रिसर्च आर्टिकल को या फिर और भी रीजन हो सकते हैं, विकीपीडिया वगैरह को अगर आपको साइट करना है तो ये टैग्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और आप इसको स्टाइल कर सकते हो ऑब्वियसली सी एस एस की सहायता से। तो ये होते हैं हमारे कोटेशन टैग्स, ठीक है, and H T M L entities. फिर कुछ एच टी एम एल के टैग्स ऐसे हैं जो कि ऑब्सोलीट हो चुके हैं, जैसे कि फॉन्ट टैग ऑब्सोलीट हो चुका है क्योंकि अब सी एस एस की सहायता से हम लोग फॉन्ट को हैंडल करते हैं, फॉन्ट टैग का इस्तेमाल नहीं करते हैं। फॉन्ट में बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हुआ करते थे जैसे कलर, साइज़, और इस तरह से आप लोग जो है फॉन्ट टैग का इस्तेमाल कर पाते, लेकिन इट्स नॉट रिकमेंडेड कि आप फॉन्ट टैग का इस्तेमाल करें। फिर सेंटर टैग चीज़ों को सेंटर करने में शायद सहायक होता था, लेकिन अभी मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि सी एस एस से हम सेंटर करेंगे, फ्लेक्स बॉक्स ग्रिड वगैरह जो मॉडर्न सी एस एस है वो सीखेंगे। तो ये सारे टैग्स वो हैं जिनके बारे में आपको शायद पता तो होना चाहिए, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि इनका इस्तेमाल नहीं करना है आपको, ठीक है। आई होप दैट हेल्प्स. फिर कोड टैग, कोडर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टैग, जैसे कि आप यहाँ पर इस वेबसाइट को देख रहे हैं CodeWithHarry डॉट कॉम को, यहाँ पर देख रहे हैं आप मैंने जो कोड टैग है उसका इस्तेमाल किया है यहाँ पर। और अगर आप लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेके उत्सुक हैं तो मैं बताऊँ कि मैं Prism सी एस एस नाम की एक लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग पूछते हैं मुझसे, और ये सब चीज़ें कैसे करना है ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। Prism J S, Prism J S, हाँ Prism डॉट जे एस। इससे क्या होता है कि आपकी कोड हाईलाइटिंग हो जाती है इस तरह से, आप अपने ब्लॉग में कोड वगैरह डाल सकते हो। तो मैं ये लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर रहा हूँ, सब बताऊंगा आपको कैसे करना है। मैं तो रिएक्ट का भी इस्तेमाल कर रहा हूँ इसमें, तो वो सब चीज़ें आगे हम पढ़ने वाले हैं, तो टेंशन आप बिल्कुल मत लेना। लेकिन कुछ इस तरह से अगर आप लोग कोड लिखना चाहते हैं तो कोड टैग का इस्तेमाल करना होता है। अगर आप इसके Source Code में जाए राइट क्लिक करके तो आप देखेंगे कि कोई भी कोड लिखा हुआ है वो प्री के अंदर कोड टैग के अंदर लिखा हुआ है। देखो प्री डाला है मैंने, फिर कोड टैग डाला है नीचे आप लोग देखो तो, तो किसी भी तरह का कोड मेरी साइट पे अगर आपको मिलेगा तो वो कोड टैग के अंदर ही होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर आप इसको कॉपी कर सकते हैं कोड को और फिर उसके बाद पेस्ट करके चला सकते हैं। तो आप मल्टी लाइन कोड भी अपना यहाँ लिख सकते हैं प्री के अंदर। प्री क्यों डाला जाता है? ताकि जो न्यू लाइन्स हैं वो इंटैक्ट हो जाएँ। जैसे मान लो कि मैं यहाँ पर एक कोड लिखना चाहता हूँ और यहाँ पर मान लो मैं कोई python का कोड लिखना चाहता हूँ, ठीक है, या मान लो मैं एच टी एम एल कोड लिखना चाहता हूँ। मैं कंट्रोल एन करूँगा और यहाँ पर मैं इसको एच टी एम एल कर देता हूँ और मैं एक्सक्लेमेशन मार्क करके एंटर मारूंगा और यहाँ कॉपी करके मान लो पेस्ट करूँगा और मैं यहाँ पर मान लो एच वन में लिख देता हूँ कि दिस इज़, मैं एच वन में लिख देता हूँ this is H T M L boilerplate code, ठीक है। तो इसको अगर मैं प्रीव्यू करूँ तो यहाँ पर this is H T M L boilerplate code actually render होके आ गया। कोड को अगर मैं एज इट इज़ लिखना चाहता हूँ तो मुझे क्या करना होगा कि जो ये लेस देन वाला साइन है ना, इसको मुझे रिप्लेस करना होगा। Right click change all occurrences करूँगा और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, M percent L T semi colon, मैंने आपको बताया था एल टी सेमी कॉलन, और उसी के साथ साथ जो ग्रेटर देन वाला सिंबल है इसको राइट क्लिक करके change all occurrences M percent M percent G T semi colon. अब मैं इस कोड को वहाँ पर पेस्ट करूँगा, मैं एज इट इज़ नहीं कर सकता पेस्ट, ठीक है। तो ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखो ये आ जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो ये कोड एज इट इज़ आ गया। तो कोई भी कॉपी वगैरह करना चाहता है तो वो कर सकता है। आप एक चीज़ नोट करना, प्री टैग की वजह से ये स्पेसेस भी आ रही हैं। अगर आप चाहते हैं स्पेसेस ना आए तो आप इन्हें सेलेक्ट करें, शिफ्ट और टैब दबा दें, तो शिफ्ट टैब से क्या होता है, एक इंडेंट कम हो जाता है, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर बैक स्पेस दबा दो और यहाँ से भी मैं एक्स्ट्रा स्पेस हटाऊंगा और आप देखो आपका कोड जैसे आप चाहते हो वैसे आ गया यहाँ पर, ठीक है। और इसको सी एस एस से स्टाइल वगैरह कर सकते हैं, Prism सी एस एस का इस्तेमाल करेंगे। मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से इस तरह की लाइब्रेरीज का इस्तेमाल करना है। आने वाले वीडियोस में बहुत कुछ होने वाला है। बस मैं आप लोगों को एच टी एम एल के कुछ टैग्स के बारे में बताना चाहता था जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद कैरेक्टर सेट्स, कैरेक्टर सेट्स मतलब आप कौन से कैरेक्टर्स यूज़ कर रहे हैं अपने पेज के अंदर। फिर कैनवस, कैनवस क्या होता है, बेसिकली कैनवस का जो इस्तेमाल है वो JavaScript के थ्रू मेनली किया जाता है। लेकिन कैनवस आप कुछ ऐसा समझ लो कि एक एलिमेंट होता है एच टी एम एल के अंदर जिससे कि ग्राफिकल शेप्स वगैरह हम लोग बनाते हैं, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो में एच टी एम एल पूरा कंक्लूड हो गया, अच्छे से पता चल गया होगा। आने वाले वीडियो से अब हम सी एस एस करेंगे, एच टी एम एल कंक्लूड हो चुका है। आई होप कि आप लोग को मज़ा आ रहा है। जो सारा Source Code है वो यहाँ गिटहब पर अपलोड हो रहा है, तो इसको एक्सेस ज़रूर कर लेना। उसी के साथ साथ ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको यहाँ पर क्लिक करके बुकमार्क कर लेना या क्लिक करके सेव कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.